Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज का हमारा टॉपिक रहेगा a light exist in spring, जो कि Emily Dickinson की एक और पोएम है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम पोएम के बैकग्राउंड को देख लेते हैं। तो पोएम जो है वो Emily Dickinson की इम्पॉर्टेंट पोएम्स में से एक है, जो कि उनकी डेथ के बाद पब्लिश हुई थी 1890 में, जो कि Emily Dickinson के नाम के पोएम का एक वॉल्यूम था। और डिकिंसन ने अपनी लाइफ टाइम में लगभग 1800 पोएम्स लिखी हैं और उनमें से 10 ही पोएम पब्लिश हो पाई हैं उनकी लाइफ टाइम में, और बाकी उनके डेथ के बाद ही पब्लिश हुई हैं। जो ये पोएम है ये सिंपल नेचर पोएम है और इसके साथ साथ इसमें रिलीजियस फेथ भी शो किया गया है और यहाँ पे लाइट जो है वो सिंबल है फेथ का। जो ये पोएम है लाइट एग्जिस्ट इन स्प्रिंग, तो ये पोएम 20 लाइन की लेंथ की है, जो कि 5 क्वार्टरेंस में डिवाइडेड है, यानी कि चार चार लाइन के 5 स्टेंजास बने हुए हैं। और इसमें वेरिंग राइम स्कीम है, यानी कि अलग अलग राइम स्कीम अलग अलग जगह पे देखने को मिलेगी। अगर फिक्स राइम स्कीम की बात की जाए तो ए बी सी बी है, तो कहीं पे ये सेम मिल जाएगी और कहीं पे इससे अलग मिलती हुई मिल जाएंगी। लिटरेरी डिवाइसेस अगर हम देखें इस पोएम में तो imagery, symbolism, metaphor, personification, simile, ये सारी डिवाइसेस हमें देखने को मिलेंगी। शुरू करते हैं हम पोएम के टेक्स्ट से। तो देखिए, A light exists in spring not present on the year at any other period when March is scarcely here. कि स्पीकर ये कहता है कि लाइट जो है, लाइट यहाँ पर फेथ का सिंबल है और स्प्रिंग जो है वो गॉड की ग्रेस और पावर का सिंबल है यहाँ पर। तो ये जो फेथ है गॉड की पावर में और ग्रेस में, ये कौन से मंथ में देखने को मिलता है? तो स्प्रिंग सीजन जब होता है, यानी कि मार्च का जो महीना होता है, उस महीने में हमें देखने को मिलता है। Not present on the year at any other period. और ये जो फेथ है या ये जो वेरिटी है नेचर के अंदर, ये हमें साल के किसी भी और महीने में या किसी और ड्यूरेशन में देखने को नहीं मिलती। When March is scarcely here, यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि फेब्रवरी का मंथ जब एंड होता है और मार्च जब अप्रोच ही करता है, पहुँचने ही वाला होता है, तो ये नेचर के अंदर ये लाइट और ये फेथ देखने को मिलता है, यानी यहाँ पर रीजनरेशन क्रिएट होता है। आगे देखिए, A colour stands abroad on solitary fields that science cannot overtake but human nature feels. तो यहाँ पे पर्सोनिफाई किया गया है कलर को, क्योंकि कलर जो है कोई पर्सन नहीं है, कोई ह्यूमन बीइंग नहीं है जो कि अब्रॉड यानी दूर किसी जगह पे खड़ा हो सके। तो कलर्स जो हैं वो स्टैंड अब्रॉड यानी कि दूर दूर तक फैले हुए होते हैं कि जब रीजनरेशन का टाइम आता है, जब पौधे जो हैं या प्लांट्स जो हैं, ट्रीज़ जो हैं, उन पे नई नई लीव्स आती हैं और कई वेरिंग जो लीव्स आती हैं, वेरिंग फ्लावर्स जो उगते हैं, तो ये अलग अलग डिफरेंट कलर के अब्रॉड यानी दूर दूर तक वेरिंग लेंथ के या वेरिंग कलर के दिखाई देते हैं। ऑन सॉलिटरी फील्ड्स, सॉलिटरी यानी लोनली या अकेले, कि जो फील्ड्स लोनली हो चुके थे कि डीके के टाइम में, ऑटम के टाइम में, तो उनमें रीजनरेशन क्रिएट होता है। That science can not overtake, कि ये जो चीज़ है ये साइंस इसको ओवरटेक नहीं कर सकती, यानी कॉन्कर नहीं कर सकती इस चीज़ को, इस फेथ को, या ये जो नेचुरल ब्यूटी है इसको। बट ह्यूमन नेचर फील्स, तो ये चीज़ कौन फील कर सकता है? सिर्फ एक ह्यूमन बीइंग ही है जो इन सब चीज़ों को फील कर सकता है, महसूस कर सकता है। यानी ये जो नेचुरल ब्यूटी है इसको एंजॉय करने का काम या एंजॉय करने का एक अधिकार जो है, राइट जो है, वो सिर्फ ह्यूमन बीइंग के पास ही रहता है। नेक्स्ट है, it waits upon the lawn, it shows the furthest tree upon the furthest slope you know, it almost speaks to you. कि ये जो फेथ है, ये लाइट जो है, ये आपके लिए कहाँ कहाँ वेट करती है, यानी कि कहाँ कहाँ आपको देखने को मिलेगी। तो ये हमारे लिए लॉन में, यानी कि जो ग्रासी लैंड होता है, तो वहाँ पे डिफरेंट कलर की, ग्रीन कलर की होगी और वहाँ पे ये देखने को मिलेगी या हमारे लिए वेट करती है। और फिर जो ट्री है तो वहाँ पर भी हमें फिर आगे वाले ट्रीज़ में भी देखने को मिलेंगी। Upon the furthest slope you know, और फिर आगे जो स्लोपी साइड है यानी कि जो स्टीप है या जो तिरछी चीज़ें हैं वहाँ पर भी देखने को मिलेंगी। It almost speaks to you, कि ये जो लैंग्वेज है ये नेचर की, यानी कि गॉड जो ये रीजनरेशन क्रिएट करते हैं, न्यू पावर क्रिएट करते हैं, न्यू फेथ क्रिएट करते हैं इस वर्ल्ड में, तो ये कैसा लगता है इसको देखकर? ऐसा लगता है कि मानो गॉड जो है वो खुद इसके रूप में आपसे बात कर रहे हों। तो यहाँ पे सिंबॉलिज्म हमें देखने को मिल जाएगा कि ये जो नेचर है ये किसका सिंबल है, गॉड का सिंबल है या रिलीजियस सिंबल इसको मान सकते हैं। आगे देखिए, Then as horizon step or noon reports away without formula of sound it passes and we stay कि जब कि शाम का समय होता है और होराइजन जो है वो अप्रोच करता है, यानी कि जो सनलाइट है वो होराइजन की तरफ़ चली जाती है, यानी कि जब अर्थ और स्काई दोनों मिलने वाले होते हैं तो वहाँ पर क्या होता है? नून रिपोर्ट्स अवे, यानी कि जो आफ्टरनून है वो जाने का टाइम होता है उसका या डिपार्ट होने का टाइम होता है। तो without the formula of sound it passes and we stay कि बिना कोई आवाज़ किए, बिना कोई म्यूज़िक सुनाए ये चली जाती है। यानी कि कौन चली जाती है? ये नेचर की जो ब्यूटी है ये चली जाती है एंड we stay और हम रह जाते हैं पीछे अकेले अलोन। इसके बाद लास्ट में कंक्लूड करते हुए पोइट कहते हैं a quality of loss affecting our content कि इसके बाद में हम जो पीछे रह जाते हैं अलोन तो हमें क्या महसूस होता है, क्या फीलिंग होती है इसके बाद में एक क्वालिटी ऑफ़ लॉस कि मानो कि हमने कुछ इंपॉर्टेंट खो दिया हो, कोई अच्छी चीज़ हमने लॉस्ट कर दी हो अफेक्टिंग और कंटेंट तो हमारा जो सेटिस्फैक्शन है तो उस चीज़ को ये जो डिपार्चर है ये अफेक्ट करता है। As trade had suddenly encroached upon a sacrament कि यहाँ पर सिमिली का यूज़ करते हुए पोइट कहती हैं कि जैसे कि मानो ये क्वालिटी ऑफ़ लॉस जो है ये किसके सिमिलर होगा कि मानो कि कोई ट्रेड है कि हमने कोई व्यापार किया हो और सडनली क्या हुआ है जो हमारा पजेशन है उसके ऊपर तो वो पजेशन फिनिश हो गया हो और जो ट्रेड है हमारा वो इकोनॉमिक डाउनफॉल में चला गया हो। मानो कोई हमने व्यापार किया हो, कोई बिजनेस किया हो और अचानक से हमें बहुत बड़ा लॉस हुआ हो, इकोनॉमिक डाउनफॉल हुआ हो और हमने जो पजेशन है अपना वो खो दिया हो, यानी कि एकदम से हमसे हमारा सब कुछ चला गया हो। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो पोइटिस ने इस पोएम में बताई हैं तो उसके थ्रू हम इमेजिन कर सकते हैं कि नेचर जो है कैसे कलर्स अब्रॉड स्टैंड करते हैं, मतलब वैरायटी ऑफ़ कलर्स हमें देखने को मिलते हैं नेचर में। जो स्प्रिंग सीज़न होता है उसमें सिनेरियो कैसा होता है, नेचुरल चीज़ें कैसी होती हैं, कैसे हैप्पीनेस प्रोवाइड होती है नेचर के थ्रू ह्यूमन बीइंग को, तो ये सारी चीज़ें हम इमेजिन कर सकते हैं या हम इस चीज़ को अपने माइंड में पिक्टोरियस क्वालिटी के थ्रू हम इसको समझ सकते हैं। तो यहाँ पर ये इमेजरी का यूज़ है। गॉड जो है वो यहाँ पर सिंबल बताया गया है गॉड को, यहाँ पर रिलीजियस फेथ का सिंबल बताया गया है और यहाँ पर आकर ये हमारी पोएम फिनिश हो जाती है। I hope आपको समझ में आया होगा। Thanks for watching the video. आपसे नेक्स्ट वीडियो में बात होगी। Till then bye bye.